मूंग की कीमतों में पिछले कुछ दिनों से गिरावट देखने को मिल रही है। बीते सप्ताह के दौरान मूंग में मांग में कमी के चलते सौ रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट दर्ज की गई। वहीं मूंग की सप्लाई भी दिन प्रतिदिन टाइट हो रही है और मांग की पूर्ति के लिए काफ़ी नहीं है। ऐसे में बताया जा रहा है कि नाफेड के टेंडर में भी क्वालिटी हल्की होने से फ़िलहाल मूंग की मिलर्स की खरीदारी में दिलचस्पी काफ़ी कम हो गई है। उधर राजस्थान से अब दिल्ली काफ़ी सीमित मात्रा में और अधिकतम मीडियम क्वालिटी का मूंग ही पहुँच रहा है। ऐसे में बताया जा रहा है कि राजस्थान में अभी मूंग का बड़ा स्टॉक और आवक न होने से भविष्य में मजबूती देखने को मिल सकती है। फ़िलहाल राजस्थान में मूंग का स्टॉक कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। उधर नाफेड के पास भी स्टॉक का अनुमान जो है वो सवा चार लाख से साढ़े चार लाख टन मूंग का रहने का बताया जा रहा है। सबसे अधिक स्टॉक साढ़े तीन लाख से चार लाख टन के बीच में मध्य प्रदेश के पास उपलब्ध है, जबकि शेष राजस्थान के पास होने की उम्मीद है। वहीं आपको बता दें कि रबी मूंग की बुआई फ़िलहाल कमज़ोर है और अभी फ़िलहाल फ़सल की कोई बढ़ने की उम्मीद नहीं है। ऐसे में मध्य प्रदेश में चने की कटाई और फिर बारिश से ग्रीष्मकालीन मूंग की बुआई में देरी होने की संभावना बढ़ गई है। उधर नाफेड के मूंग के स्टॉक की क्वालिटी हल्के होने से टेंडर में खरीदारी काफ़ी कम हो रही है और उधर विदेशों से मूंग आयात प्रतिबंध होने के चलते भी मूंग के अंदर काफ़ी पॉजिटिव सेंटीमेंट यहाँ से बनता हुआ दिखाई दे सकता है। इन सब पॉजिटिव कारणों को देखते हुए जानकारों का कहना है कि आने वाले दिनों में मूंग में मजबूती की संभावना बन सकती है। फ़िलहाल भाव की बात की जाए तो दिल्ली मूंग राजस्थान अब तक अठासी सौ के आसपास कारोबार करता दिखाई दे रहा है। ऐसे में बाज़ार जानकारों का कहना है जल्द ही मूंग के भाव दस हज़ार रुपए के स्तर को छूते हुए दिखाई दे सकते हैं। Bureau report, market times TV.